हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। मैं हूं Visvaa. तो आज का ये वीडियो सवाल के जवाब में है। सवाल ये है कि हम Microsoft word में ऐसी लाइन कैसे बना सकते हैं जिसमें दोनों तरफ एरे, एरो दिया हुआ हो और वो भी एकदम सीधी। तो ये वीडियो ध्यान से देखिएगा। देखिए हमें करना क्या है, हमको जाना है ऊपर के रिबन में इंसर्ट टैब पर। ये रहा इंसर्ट टैब, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर शेप्स का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर आपको ये देखिए बोथ साइड जो एरो है वो वाली लाइन आपको यहाँ मिलती है, ठीक है। लाइन एरो डबल यहाँ पे दिया हुआ है। जब इस पे हम अपना कर्सर ले जा रहे हैं, इस पे क्लिक कर दीजिए। अच्छा, ये सेलेक्ट तो हो गया, लेकिन अब इसको हम एकदम सीधी कैसे बनाएंगे, क्योंकि सवाल एकदम यही है कि इसको एकदम सीधा हम कैसे बनाएंगे, क्योंकि जब हम इसको ड्रॉ करते हैं तो थोड़ा सा टिल्ट हो सकता है दाएं बाएं से। तो इसको सीधी सीधा बनाने के लिए एक ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। हमें क्या करना है, जहां से आपको लाइन बनानी है वहां पर अपना ये कर्सर रखिए, ये प्लस साइन रखिए और अपने कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ शिफ्ट बटन दबा करके रखिए, ठीक है। कंट्रोल के साथ शिफ्ट बटन दबा करके रखना है, छोड़ना नहीं है। उसके बाद जब आप ये लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे तो ये देखिए, ये एकदम सीधी। मैं अगर इसको नीचे भी ले जाऊं तो ये नीचे नहीं जाएगा, ऊपर ले जाऊं तो ऊपर नहीं जाएगा, एकदम सीधी। जहां पर आपने जिस पॉइंट पर कर्सर रखा था वहां से एकदम सीधी लाइन बनेगी। अब जब ये लाइन पूरी आप ड्रॉ कर लें, जहां तक आपको ड्रॉ करनी है, तो दोनों साइड आप छोड़ दीजिए।